Hi friends, welcome to my YouTube channel. आज मैं बनाने जा रही हूँ shahi tukda की रेसिपी। ये बहुत अच्छा लगता है स्वीट और जल्द से जल्दी बन जाता है और मैं आपको इस बार नए स्टाइल में बताऊँगी। इसके लिए ना चाशनी बनानी है हमें, हम लोग डायरेक्ट स्टार्ट करेंगे इसे। चलिए बनाते हैं, लेट्स गो। गैस में एक फ्राइंग पैन रख दिया मैंने, उसमें तीन चम्मच घी डालेंगे। इसमें कम से कम घी का इस्तेमाल करूँगी मैं। आप चाहे तो रिफाइंड ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं उसमें, लेकिन एक चम्मच और घी डाल दीजिएगा, उसका टेस्ट और बढ़ जाएगा। जैसे घी गर्म हो जाए, आँच एकदम धीमी रखिएगा पूरे प्रोसीजर में। ब्रेड के त्रिकोण साइज मैंने काट दिए है, छोटा ब्रेड लिया है मैंने। इसके साइड बिल्कुल ना काटिए, इससे बहुत अच्छा क्रंच आता है और बहुत टेस्ट लगता है। साइड से इसके बिल्कुल ना काटे ब्रेड के। इसे धीमी हाथों से ही जैसे थोड़ा सीख जाएगा, हम लोग पलट लेंगे। इस किनारे की वजह से बहुत टेस्टी आती है हमारे ब्रेड में और जल्दी नरम भी नहीं पड़ता दूध में जाने के बाद। देखिए इस तरह से पलट लीजिए। ज़्यादा लाल होने की ज़रूरत नहीं है, इसे मीडियम आंच में ही। अगर ज़्यादा अगर आप लोग ब्राउन कर देंगे तो हल्का सा कड़वा टेस्ट आएगा। तो हम धीमी आंच रखेंगे हमारे गैस का, फिर इसे निकाल लेंगे। इस तरह सभी ब्रेड में कर लूँगी। मैंने छः सात पीसेस ब्रेड के स्लाइसेस लिए हैं। एक भगोने में दूध गर्म करूँगी। एक लीटर लिया है दूध मैंने। मैंने बॉइल्ड वाला दूध लिया ताकि टाइम हमारा कम पड़े। अच्छे से उबाल के उसको ठंडा करके फिर से उबालने रख दी हूँ मैं। देखिए इस तरह से। उसमें आधा कप शक्कर। ये मेजरमेंट से करेंगे तो आपका shahi tukda बहुत टेस्टी आएगा, क्योंकि दूध खोलते खोलते वो भी गाढ़ा होके मीठापन आ जाता है। इसलिए आधा कप शक्कर एक किलो दूध के लिए इनफ है।
इसे अच्छे से घुल जाए। इसमें एक एक करके हम लोग ब्रेड पीसेस छोड़ेंगे नहीं, अलट पलट करते दोनों तरफ से हल्के हाथों से इसे निकाल लेंगे। ऐसे करके सारे ब्रेड पीसेस में अलट पलट करके दूध में निकाल लूँगी एक प्लेट में, जिसमें हम लोग सर्व करेंगे। उसी दूध में आधा चम्मच में Elachi powder डाल के उसे अच्छे से उबालूँगी। देखिए इस तरह से उबल गया। आँच धीमी रखिए। एक कप में मैं दो चम्मच कॉर्नफ्लोर डाल के उसे पानी में मिक्स करके इसको थोड़ा थोड़ा करके गाढ़ा करूँगी। दो चम्मच कॉर्नफ्लोर पानी में मिक्स करके उसको एकदम धीमी आंच में थोड़ा थोड़ा करके मिक्स करते रहूँगी। कॉर्नफ्लोर डालने के बाद बिल्कुल स्टॉप नहीं कीजिएगा मिलाना, मिलाते रहिए कंटिन्यूस। देखिए इस तरह से गाढ़ा हो गया कॉर्नफ्लोर हमारा दूध में स्टेज में जिससे गाढ़ा हो जाता है एकदम से। अब बंद कर दीजिए गैस, नहीं तो लम्स पड़ जाएंगे। केसर के धागे मैंने दूध में मिला के रखे हुए थे, उसे मैं दूध में डाल दे रही हूँ। अगर आपके पास केसर ना हो तो आप लोग येलो कलर का फूड कलर यूज़ कर सकते हैं पानी में मिला के। गैस ऑफ ही रखिएगा, जैसे गाढ़ा हो जाएगा तो। जैसे मैंने मिला दिया है केसर, फिर गैस ऑन किया मैंने, धीमी आंच पे ही रखिएगा, नहीं तो कॉर्नफ्लोर बहुत जल्दी जल्दी गाढ़ा होता है और लम्स पड़ जाएंगे नहीं तो। फिर ड्राई फ्रूट्स जो भी आप लोग मन चाहे उसे घी में फ्राई करके डाल दीजिए। आधा मैंने डाला है काजू, किशमिश और बादाम डाला है मैंने। आप अपना मन चाहे ड्राई फ्रूट्स यूज़ कर सकते हैं। इसे कंटिन्यू स्टर करते रहिए। देखिए इस तरह से गाढ़ा कीजिए।
देखिए कितना सुंदर दिख रहा है कलर रबड़ी का। बस इतना ही गाढ़ा चाहिए, ज़्यादा गाढ़ा कर देंगे तो और थिक हो जाता है और ठंडा होने के बाद। गैस बंद करके पंद्रह मिनट तक ठंडा कर दीजिए। फिर मैं सर्विंग जिसमें मैं सर्व करूँगी उसमें जो निकाले थे मैंने शाही के टुकड़े निकाल के पंद्रह मिनट ठंडा करने वाला रबड़ी है उस पर डाल दूँगी हल्के हाथों से। ज़्यादा गरम गरम डालने से भी टूट जाता है हमारा ये shahi tukda. आपको अगर मेरे वीडियोस अच्छे लग रहे हैं तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, प्लीज़ कमेंट्स करना ना भूलें। फिर ड्राई फ्रूट से सजा लेंगे। आप इसे गर्मा गर्म भी खा सकते हैं, नहीं तो ठंडा करके फ्रिज में रख के तीन दिन तक रहेगा ये फ्रिज में। बहुत स्वादिष्ट लगता है ये shahi tukda और झटपट तैयार हो जाता है। बस हमें दूध उबाल के रखना है और फटाफट रबड़ी बना देनी है। लीजिए तैयार हो गया हमारा shahi tukda.